सोनाक्षी सिन्हा का जीवन परिचय, फ़िल्में, पति का नाम, शादी, न्यू मूवी, उम्र, परिवार, Sonakshi Sinha biography in Hindi, husband name, movies, news, engagement, mother, marriage. Sonakshi Sinha इस समय बॉलीवुड की लीडिंग अभिनेत्रियों में एक है। ये मशहूर अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा की पुत्री है। इन्होंने बॉलीवुड में सलमान खान की फिल्म दबंग से अपनी करियर की शुरुआत की थी। फिल्म दबंग के बाद इनके खाते में कई बेहतरीन फिल्में आईं। राउडी राठौर, सन ऑफ़ सरदार, दबंग दो, हॉलिडे आदि कई फिल्मों में इन्हें मुख्य नायिका के किरदार में देखा गया। इस समय सोनाक्षी एक के बाद एक बेहतरीन फिल्म बॉलीवुड इंडस्ट्री को दे रही हैं। इन्हें फिल्मफेयर अवार्ड फॉर बेस्ट फीमेल डेब्यू, फिल्मफेयर अवार्ड फॉर बेस्ट actresses और क्रिटिकल एक्कलेम्ड अवार्ड से नवाजा जा चुका है। इसके जीवन के बारे में यहाँ दर्शाया गया है। सोनाक्षी सिन्हा का जीवन परिचय, Sonakshi Sinha biography in Hindi. नाम सोनाक्षी सिन्हा। जन्म 2 जून उन्नीस सौ सत्तासी। जन्म स्थान मुंबई, महाराष्ट्र। उम्र 35 साल। व्यवसाय एक्ट्रेस। राष्ट्रीयता भारतीय। स्कूल आर्य विद्या मंदिर, मुंबई। कॉलेज श्रीमती नाथीबाई दामोदर थैकरसे महिला विश्वविद्यालय। शैक्षिक योग्यता स्नातक फैशन डिजाइनिंग। डेब्यू दबंग। पिता का नाम शत्रुघ्न सिन्हा। माता का नाम पूनम सिन्हा। भाई लव सिन्हा, कुश सिन्हा। जाति पता नहीं। शौक फोटोग्राफी करना, पढ़ना, योग करना, नृत्य करना। पसंदीदा खाना गोअन फिश करी। पसंदीदा actor Hrithik Roshan, Russell Peters. वैवाहिक स्थिति अविवाहित। कार BMW पाँच सीरीज ग्रैंड टूरिज्मो। वेतन चार करोड़ प्रति फिल्म। संपत्ति साठ करोड़। सोनाक्षी सिन्हा का जन्म और आरंभिक जीवन, सोनाक्षी सिन्हा अर्ली लाइफ। मशहूर अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा का जन्म 2 जून उन्नीस सौ सत्तासी में बिहार की राजधानी पटना में हुआ। इनके पिता हिंदी सिनेमा के जाने माने अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा तथा माता अभिनेत्री पूनम सिन्हा है। इनके पिता अभिनेता होने के साथ ही भारतीय राजनीति में सक्रिय राजनेता भी हैं।
शत्रुघ्न सिन्हा भारतीय जनता पार्टी से राजनीति करते हैं। सोनाक्षी के दो भाई भी हैं। दोनों भाइयों का नाम लव कुश है। ये दोनों जुड़वा है। लव को फिल्म सदिया में देखा गया था। सोनाक्षी सिन्हा की आरंभिक शिक्षा आर्य विद्या मंदिर से हुई। यहाँ से अपनी स्कूली पढ़ाई खत्म करने के बाद इन्होंने श्रीमती नाथीबाई दामोदर ठाकरसे विमेंस यूनिवर्सिटी से फैशन डिजाइनिंग में अपनी ग्रेजुएशन पूरी की। सोनाक्षी सिन्हा का करियर, सोनाक्षी सिन्हा करियर। सोनाक्षी सिन्हा ने अपने करियर की शुरुआत एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर के तौर पर शुरू की। इन्होंने कॉस्ट्यूम डिजाइनर के तौर पर सन 2005 में आने वाली फिल्म मेरा दिल लेके देखो तथा ऐसी की कुछ और फिल्मों के लिए भी काम किया। सोनाक्षी सिन्हा की फिल्मोग्राफी, सोनाक्षी सिन्हा फिल्मोग्राफी। कालांतर में इनके फिल्मी सफर की शुरुआत सलमान खान की फिल्म दबंग से देखी जाती है। साल 2010 में ये फिल्म साल की सबसे अधिक पैसे कमाने वाली फिल्मों में शामिल हुई। इस साल के ब्लॉकबस्टर फिल्मों में ये फिल्म पहले नंबर पर थी, जिसे लोग आज भी पसंद करते हैं। सोनाक्षी सिन्हा ने इस फिल्म को करने के लिए 30 किलो तक अपना वजह घटाया था। फिल्म में उनकी भूमिका एक गवई लड़की की थी। इसके दूसरे साल यानी सन 2011 में इनकी कोई फिल्म नहीं आई, किंतु इसी साल इन्हें डेब्यू के लिए कई सारे अवार्ड मिले। साल 2012 साल 2012 में सोनाक्षी सिन्हा की चार फिल्में रिलीज हुईं, जिन फिल्मों में से दो में ये अक्षय कुमार तथा एक में अजय देवगन और एक में सलमान खान के साथ नजर आईं। इस साल इनकी पहली फिल्म थी प्रभुदेवा निर्देशित राउडी राठौर। इस फिल्म में ये अक्षय कुमार के साथ नजर आईं। ये फिल्म इस साल की बड़ी हिट फिल्मों में शामिल हुई। इस फिल्म पर हालांकि फिल्म समीक्षकों का मिला जुला विचार था, किंतु फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर अपार सफलता मिली। इसके बाद इन्हें पुनः अक्षय कुमार के साथ फिल्म जोकर में देखा गया। फिल्म जोकर बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट गई, साथ ही कई फिल्म समीक्षकों द्वारा इसे नकारात्मक प्रतिक्रिया मिली। इसके बाद सोनाक्षी को अश्वनी धीर द्वारा निर्देशित फिल्म सन ऑफ़ सरदार में देखा गया। इस फिल्म में ये अजय देवगन के साथ नजर आई। इस साल ये भी फिल्म समीक्षकों की नकारात्मक प्रतिक्रिया पाई, किंतु बॉक्स ऑफिस ने फिल्म को निराश नहीं किया। सोनाक्षी की इस साल की बेहतरीन फिल्म रही फिल्म दबंग की सीक्वल दबंग दो। दबंग दो में सोनाक्षी अपनी दबंग वाली अदा में ही नजर आई।
साल 2013 साल 2013 में सोनाक्षी की पहली फिल्म विक्रमादित्य मोटवाने निर्देशित लुटेरा थी। फिल्म लुटेरा में सोनाक्षी रणवीर सिंह के साथ नजर आईं। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हालांकि बहुत खास कमाल नहीं कर पाई, किंतु फिल्म समीक्षकों ने इस फिल्म में सोनाक्षी सिन्हा की भूमिका को खूब सराहा। फिल्म में सोनाक्षी ने एक बंगाली लड़की पाखी का किरदार निभाया था, जिसे ट्यूबरक्लोसिस बीमारी रहती है। इस फिल्म में पाखी का किरदार सोनाक्षी ने ऐसी खूबसूरती से निभाया कि ये किरदार कई लोगों के जहन में अब तक बना हुआ है। इस फिल्म के बाद इस साल सोनाक्षी की कई और फिल्में भी आईं। इसके बाद सोनाक्षी को साल 2010 में आई film once upon a time in Mumbai के sequel once upon a time in Mumbai दोबारा में देखा गया। इस फिल्म में एक बार फिर इन्हें अक्षय कुमार के साथ देखा गया। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट गई और इसी के साथ कई समीक्षकों की आलोचना भी सहनी पड़ी। इस फिल्म के बाद ये तिग्मांशु धुलिया की फिल्म बुलेट राजा में सैफ अली खान के साथ नजर आई। बुलेट राजा फिल्म समीक्षा यहाँ पढ़ें। ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। इस साल सोनाक्षी की आखिरी फिल्म प्रभुदेवा निर्देशित आर राजकुमार थी। ये फिल्म किसी तरह चली और समीक्षकों ने यहाँ तक कह दिया कि सोनाक्षी को स्वयं को रीइन्वेंट करनी चाहिए। आर राजकुमार फिल्म समीक्षा यहाँ पढ़ें। साल 2014 से अब तक साल 2014 में सबसे पहले रियो दो में इनकी आवाज सुनी गई। इस साल स्क्रीन पर सोनाक्षी ने अक्षय कुमार के साथ film holiday a soldier is never off duty में स्क्रीन शेयर किया। ये फिल्म एक तमिल फिल्म थुप्पक्की की रीमेक थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसके बाद इस साल सोनाक्षी की दूसरी फिल्म एक्शन जैक्शन थी। इसके बाद इन्हें रजनीकांत के साथ फिल्म लिंगा में देखा गया। साल 2015 में तेवर में ये अर्जुन कपूर के साथ नजर आईं। पिछले साल यानी 2016 में सोनाक्षी सिन्हा को फिल्म अकीरा में देखा गया। ये फिल्म एक तमिल फिल्म मौना गुरु की रीमेक थी। फिल्म में इनकी भूमिका एक अग्रेसिव स्टूडेंट की थी। इसके बाद इन्होंने फिल्म फोर्स दो भी की। हाल ही में इनकी फिल्म नूर रिलीज हुई है। ये फिल्म लेखिका सबा इम्तियाज की किताब Karachi you are killing me पर आधारित है। ये एक कॉमेडी फिल्म है जिसमें इनकी भूमिका एक जर्नलिस्ट की है।
इस समय सोनाक्षी सिन्हा अभय चोपड़ा की साल उन्नीस सौ उनहत्तर की फिल्म इत्तेफाक के रीमेक के लिए काम कर रही हैं। सोनाक्षी सिन्हा का निजी जीवन, Sonakshi Sinha personal life. Media की माने तो सोनाक्षी ने फिल्म लुटेरा के दौरान रणवीर सिंह को डेट किया था और ऐसा करने पर उन्हें अपने पिता की सुननी भी पड़ी थी। वैसे ऐसा माना जाता रहा है कि सोनाक्षी और आदित्य श्रॉफ दो सालों तक एक दूसरे को डेट करते रहे। आदित्य फेम सिनेमा के मालिक हैं। धीरे धीरे सोनाक्षी को आदित्य के व्यवहार से दिक्कत होने लगी और एक समय बाद दोनों अलग हो गए। ऐसा माना जाता है कि सोनाक्षी और आदित्य दोनों परिवारों को इनकी दोस्ती के बारे में बखूबी खबर थी। इसके बाद सोनाक्षी और बंटी सचदेव को एक साथ देखा गया। हालाँकि बंटी के साथ भी इनका रिश्ता बंटी के अग्रेसिवनेस की वजह से नहीं टिक सका। साथ ही सोनाक्षी की मां और उनके भाई भी इसके खिलाफ थे। इसकी एक वजह यह है कि बंटी डाइवोर्सी थी और दोनों में उम्र का भी काफी फर्क था। सोनाक्षी सिन्हा को मिले award, Sonakshi Sinha awards list. इस दौरान सोनाक्षी सिन्हा को कई पुरस्कारों से नवाजा जा चुका है। यहाँ पर साल के अनुसार सोनाक्षी के अवार्ड के विषय में दिया जा रहा है। साल 2011 में प्राप्त अवार्ड फिल्म दबंग के लिए। एक एनुअल यूरोपियन बॉलीवुड अवार्ड की तरफ से बेस्ट न्यूकमर फीमेल अवार्ड। दो अप्सरा फिल्म और टेलीविजन प्रोड्यूसर गिल्ड अवार्ड की तरफ से बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड। तीन फिल्म फेयर अवार्ड की तरफ से बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड। चार international Indian film academy award की तरफ से star debut of the year award Lions gold award की तरफ से फेवरेट डेब्यूटेंट अवार्ड। पांच स्टार स्क्रीन अवार्ड की जानिब से most promising newcomer female award. छह स्टार डस्ट की तरफ से super star of tomorrow award. सात जी सिने अवार्ड की तरफ से बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड। आठ फिक्सी फ्रेम्स अवार्ड की तरफ से बेस्ट डेब्यू एक्ट्रेसेस अवार्ड। नौ आज तक की तरफ से बेस्ट डेब्यूटेंट एक्ट्रेसेस अवार्ड। दस दादा साहेब फाल्के अवार्ड की तरफ से best debutant actor female award. साल 2012 में ईटीसी इकॉनमी की तरफ से हाईएस्ट ग्रोसिंग एक्ट्रेसेस अवार्ड प्राप्त हुआ। साल 2013 में बिग स्टार एंटरटेनमेंट अवार्ड्स की तरफ से most entertaining actor for romantic role female award प्राप्त हुआ। साल 2014 में जी सिने अवार्ड की तरफ से बेस्ट एक्ट्रेसेस क्रिटिक्स अवार्ड प्राप्त हुआ।
सोनाक्षी सिन्हा का विवाद, सोनाक्षी सिन्हा कंट्रोवर्सी। हालाँकि अभी तक सोनाक्षी सिन्हा का नाम किसी बड़ी बॉलीवुड कंट्रोवर्सी के साथ नहीं जुड़ा है, किंतु इन दिनों इनके साथ कुछ विवाद जुड़ रहे हैं। दरअसल हाल ही में भारत में हुए जस्टिन बीबर के एक लाइव कॉन्सर्ट में सोनाक्षी ने हिस्सा लिया था। इस पर गायक कैलाश खेर ने कहा कि यदि अभिनेता, अभिनेत्रियाँ भी गाने लगें तो गायकों को किस तरह काम मिलेगा। इसके बाद ट्विटर पर जैसे सेलेब्स के ट्वीट्स की झड़ी लग गई। अरमान मालिक ने ट्वीट करके कैलाश खेर की बात का सपोर्ट किया तो मसान फेम ऋचा चड्डा ने यह कह के सोनाक्षी का साथ दिया कि कई जगहों पर गायकों ने भी अभिनय किया है। ऋचा ने साथ ही सोनू निगम, मोनाली ठाकुर, सुखविंदर सिंह आदि के नाम गिनवाए जिन्होंने एक्टिंग भी की है। हालाँकि इस विवाद ने कोई बड़ा रूप नहीं लिया है और बातें महज ट्विटर की डिबेट बनकर रह गई है। इस तरह सोनाक्षी अपनी प्रतिभा लगभग हर क्षेत्र में आजमाने की कोशिश कर रही हैं। उनकी उपलब्धियाँ आज की युवतियों के लिए स्मरण रखने योग्य है।